अस्सलाम वालेकुम dear students, first year computer science का हमारा आज का topic computer operations and instruction format. हम इस टॉपिक के अंदर देखेंगे कि मल्टीपल कंप्यूटर ऑपरेशंस कौन-कौन से ऑपरेशंस हैं, जैसे कि उसमें इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस होंगी, उसमें डाटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस के बारे में देखा जाएगा, कंट्रोल ट्रांसफर क्या है, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशंस क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे अपने आज के इस लेक्चर में। My dear student, first of all तो हम लोग कंप्यूटर ऑपरेशंस के बारे में देखेंगे कि कंप्यूटर ऑपरेशंस बेसिकली क्या क्या है। देखिए कि कंप्यूटर में कोई भी काम करने के अकॉर्डिंगली डेफिनेटली उसमें हर चीज़ की एक अलग डिवीजन है। अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट जो है वो सिर्फ अर्थमेटिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि वो कुछ लॉजिकल ऑपरेशन जो है वो भी परफॉर्म कर सकता है। इसी तरह से हमारे पास जो कंट्रोल यूनिट है उसका एक अपना टास्क है। तो जितने भी कंपोनेंट्स कंप्यूटर के साथ अटैच है, हर कंपोनेंट अपना जो है एक काम, अपनी एक जॉब की लिस्ट लेकर बैठा है और उसके अकॉर्डिंगली ही बिहेव कर रहा है। हम इसके अंदर देखेंगे कि कंप्यूटर के कुछ जनरल जो ऑपरेशंस हैं वो क्या परफॉर्म कर सकता है और उनके क्या instruction format होंगे उनके बारे में भी जानेंगे। जैसे कि इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं डाटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस के बारे में। तो डाटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शंस क्या है? देखिए, जो भी काम करना है किसी प्रोग्रामर ने, डेफिनेटली उसकी एक अपनी इंस्ट्रक्शंस हैं, उसके लिए एक अपना कोड, एक अपना प्रोग्राम है। तो इसी तरह से हर काम जो कंप्यूटर की मेमोरी की तरफ भेजा जाता है या कंप्यूटर की मेमोरी की तरफ से आने वाली रिक्वेस्ट जो होती है, जो सीपीयू ने एग्जीक्यूट करनी होती है, उन सब चीजों के अंदर जो डाटा है बेसिकली वो ट्रांसफर होता है किसी एक जगह से किसी दूसरी जगह के अंदर। यानी कि इस काम को करने के लिए कोई भी जो एक टास्क है उसको परफॉर्म करने के लिए डेफिनेटली मल्टीपल डिवाइसेस को काम करने पड़ेंगे और उसमें मल्टीपल टाइप्स के ऑपरेशंस होंगे। वो ऑपरेशंस क्या है हम उन चीजों के बारे में जानेंगे। तो डाटा को ट्रांसफर करने के लिए जितनी भी तरह के इंस्ट्रक्शंस हैं, जितनी भी तरह के बेसिकली हमारे पास आप कह सकते हैं कि ऑपरेशंस हैं, उनके क्या फॉर्मेट्स हो सकते हैं और वो क्या ऑपरेशंस हैं, उन सब चीजों के बारे में भी जानते हैं। जैसे कि सबसे पहले है जी हमारे पास अर्थमेटिक एंड लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस। तो नंबर वन पे इंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हमारे पास है ए एल यू इंस्ट्रक्शंस। मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है arithmetic and logical unit instructions या ए एल इंस्ट्रक्शंस लिख लेते हैं, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस। जितनी भी तरह के अर्थमेटिक ऑपरेशंस हैं, जैसे कि इसके अंदर हमारे पास कुछ, अ, मल्टीप्लाई डिवीजन है, प्लस है, माइनस है, इन तमाम ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए जो ऑपरेशन यूज किया जाता है दैट इज अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शंस। और इसी तरह से हमारे पास कुछ लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस होती हैं, मींस के कुछ ऐसी इंस्ट्रक्शंस के जो हमारे आप कह सकते हैं कि बुलियन अलजेब्रिक डाटा को, अ, जो है वो प्रोसेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप कह सकते हैं इसके अंदर हमारे पास जो कुछ ऑपरेटर्स हैं, जैसे कि एंड ऑपरेटर है, और ऑपरेटर है, नॉट ऑपरेटर है, ये लॉजिकल ऑपरेटर्स कहलाते हैं। इनका काम हमारे इन ऑपरेशन से थोड़ा सा हट गया है। ये मल्टीपल कंडीशंस को, मल्टीपल स्टेटमेंट्स या एक्सप्रेशंस को आपस में कंपेयर करने के लिए, उनके दरमियान की डिसीजन मेकिंग करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो that is the combination of these operators. AL जो है वो इन ऑपरेशंस का, इन ऑपरेटर्स का बेसिकली कॉम्बिनेशन है। तो ऐसे कोई भी काम करना होगा तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यानी कि जो हमारा कंप्यूटर है वो क्या करता है, वो अर्थमेटिक एंड लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस को यूटिलाइज करता है। And the next one is input output instructions. इसके साथ ही हमारे पास जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शंस हैं वो क्या हैं जी, इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस। ये ऐसी इंस्ट्रक्शन है, देखिए जब हमने कंप्यूटर के अंदर कोई भी काम करना है तो डेफिनेटली भाई मल्टीपल जो है वो इनपुट डिवाइसेस और इसी तरह से मल्टीपल आउटपुट डिवाइसेस भी यूज की जाएंगी। तो पेरिफेरल डिवाइसेस का, अ, जो है आप कह सकते हैं उनको डील करने के लिए जो एक यूनिट है वो बेसिकली इनपुट आउटपुट यूनिट कहलाता है, और उससे रिलेटेड जितनी भी इंस्ट्रक्शंस को डील करने के लिए जो कंप्यूटर अपना एक ऑपरेशन जारी करता है, एक ऑपरेशन जो बेसिकली वो यूटिलाइज करता है, that is input output instructions. Input devices जो है पेरिफेरल डिवाइसेस या आउटपुट पेरिफेरल डिवाइसेस जो हैं उनकी जितनी भी इंस्ट्रक्शंस हैं उसको डील करने के लिए जो ऑपरेशन यूज किया जाता है that is input output instructions. And the next one is control transfer. अक्सर ऐसा होता है कि जो है कंप्यूटर के अंदर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स को स्विच करना पड़ता है। तो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स को स्विच करने से मुराद ये है कि अगर हमारे पास सपोज कर लें कि यहाँ पे एक जॉब की लिस्ट है पूरी, यानी कि ये मल्टीपल टास्क हैं जो सीपीयू को परफॉर्म करने हैं, तो कंप्यूटर जो है यानी कि सीपीयू जो है हमारा, यहाँ पर कंप्यूटर से मुराद बेसिकली सीपीयू ही होता है, लेकिन वो अगर प्रोनाउंस कुछ इस तरह से हो जाए कि कंप्यूटर बोल दिया या कभी सीपीयू बोल दिया तो आप यही समझेंगे कि we are talking about the brain of computer, that is the processor. हम प्रोसेसर के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो इनमें से अगर हमने फर्दर जो है कभी सपोज कर लें कि जी मैंने इन इंस्ट्रक्शंस को छोड़कर इनको स्किप करते हुए यहाँ पर अपना पॉइंटर लाना है और इन इंस्ट्रक्शंस को डी कोड करना है या फेच करना है। इसी तरह से सीपीयू ने अगर इसको छोड़कर डायरेक्टली यहाँ पर आना है, इन दो इंस्ट्रक्शंस को छोड़ देना है, लीव कर देना है, तो ऐसी सिचुएशन में इस बेसिकली, अ, जो सिनेरियो को हम लोग क्या बोलते हैं, कंट्रोल ट्रांसफर, कि जब हम अपनी मर्जी से किसी एक जगह से पॉइंटर का मींस के जो कंप्यूटर का बेसिकली एक ट्रांसलेटर है जो मुख्तलिफ काम कर रहा है, आप समझ लीजिए जो सिस्टम बस है उसको जो हम लोग इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं कि भाई अब आपने इन इस काम को करवाना है और इन कंपोनेंट्स को आपस में कम्युनिकेट करवाना है, तो उस चीज को आप कह सकते हैं कि जी एक कंपाइलर है, एक पॉइंटर है। तो वो पॉइंटर क्या करता है, उस पॉइंटर को हम लोग अपनी मर्जी से स्विचिंग करवाते हैं डिफरेंट जगहों पर और दरमियान में अपनी मर्जी से कुछ चीजों को, कुछ ऑपरेशंस को खत्म करवा देते हैं। तो उसका जो ट्रांसफर है, उसका जो एग्जीक्यूशन ट्रांसफर है वो हम अपनी मर्जी से कंट्रोल कर रहे हैं, and that instruction and that operation is called as control transfer.
The next one is instruction set. अब इसके अलावा हमारे पास है जी इंस्ट्रक्शन सेट। तो इंस्ट्रक्शन सेट क्या है? कंप्यूटर के अंदर कोई भी काम करने के लिए हर इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंगली कुछ जो है वो चीज़ें मौजूद है, कुछ आप कह सकते हैं कंपोनेंट मौजूद हैं। तो उसका मतलब है कि वो तमाम काम, वो तमाम इंस्ट्रक्शंस को अगर कलेक्टिवली देखा जाए तो that is the instruction set. वो हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन सेट है। कोई भी टास्क परफॉर्म करना है तो उसके अकॉर्डिंगली ही कोई ऑपरेशन को यूज करना पड़ेगा, जिसका एक स्पेसिफिक instruction format होगा, जिसके बारे में जानेंगे हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अभी हमने ये देखा कि हमारे पास कंप्यूटर के कुछ जनरल प्रोग्राम्स हैं, कुछ जनरल ऑपरेशंस हैं जो कंप्यूटर कर रहा होता है। इसके अलावा मल्टीपल ऑपरेशंस हो सकते हैं, मल्टीपल ऑपरेशंस मौजूद भी हैं जो कंप्यूटर करता है, but we are talking about the general operations. हम कुछ जनरल ऑपरेशंस के बारे में देख रहे थे कि अर्थमेटिक एंड लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस क्या होती हैं, इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस को जो यूनिट डील करता है वो ऑपरेशन क्या है, कंट्रोल ट्रांसफर क्या है एंड इंस्ट्रक्शन सेट बेसिकली क्या है। तो ये सिर्फ एक ऑपरेशंस का टॉपिक था। इंशाल्लाह जानेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में कि इंस्ट्रक्शंस फॉर्मेट क्या होते हैं। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, इंशाल्लाह मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।